CBSE board 2024 का पेपर 15 फरवरी से होने वाला है। सर आप इस प्लेटफॉर्म पे केमिस्ट्री मुझे बहुत पहले से पढ़ा रहे हैं, बट कुछ एक ऐसी चीजें हैं जो मेरी स्किप हो चुकी है और वो पाइल अप होती जा रही है दिन ब दिन, तो उसको मैं कैसे कवर करूं और अभी जो आप प्रेजेंट में पढ़ा रहे हो उससे कैसे मैं ट्यूनिंग मैच करूं। तो ये सवाल मोस्ट ऑफ the student का आपका होगा, ना सिर्फ जो मुझसे पढ़ रहे हैं बल्कि बहुत अलग अलग प्लेटफॉर्म पे जो पढ़ रहे होंगे उनके दिमाग में भी ये सवाल होगा कि जो पहले का छूट चुका है, जिसे अपन बोलते हैं Backlogs, उसको कैसे कवर करें। तो आने वाले चंद मिनटों में मैं आपको यह बताने वाला हूं कि किस तरीके से CBSE बोर्ड 2024 के आपके जो Backlogs अभी क्रिएट हुए हैं उनसे डील करना है कि मेरे 65 से मार्क्स ज्यादा आ जाए 70 में से। और ना सिर्फ केमिस्ट्री बच्चों बल्कि आप अपने और सब्जेक्ट्स में भी इन चीजों को फॉलो करोगे तो definitely you will going to score very good marks in your CBSE board examination. सबसे पहले चार स्टेप का मैं आपको प्रोसीजर बताऊंगा। इन चार स्टेप को अगर आप डेली लाइफ में इनहेरिट करोगे तो बहुत ज्यादा आपको फायदा होने वाला है। ठीक है, पहली बात तो ये कि अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि ssp sir के चैनल पे मैं आपको CBSE के केमिस्ट्री पढ़ाता हूं। ठीक है, अब ये मेरी दबंग प्लेलिस्ट है इस साल की, और इस साल आप देखेंगे तो पांच महीने पहले से मैं लेके आने आ गया था अपना लेक्चर नंबर वन जो कि सोल्यूशन का है, और ये पूरा आपको वाईटी पे मैंने अवेलेबल करा रखा है। अभी भी आप जाओगे तो आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट रेडी मिलेगी। इसमें एनसीईआरटी के line by line already covered है, इंटेक्स के क्वेश्चन और एक्सरसाइज के क्वेश्चन मैं डेली ला रहा हूं। और ना सिर्फ ये बल्कि जब भी मेरे को टाइम मिलता है और मुझे लगता है ये बात मैं मेरे बच्चों तक पहुंचाना चाहता हूं, इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से जब भी समय मिलता है आप तक मैं जरूर आता हूं। पिछली बार मेरे से एक सवाल लाइव क्लास में मेरे बच्चे ने एक सवाल पूछा था कि सर backlog कैसे कवर करें, उस चीज को बताने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो बच्चों अगर आपने अभी तक इन लेक्चर्स का फायदा नहीं उठाया है तो आप इसको देख सकते हो। दूसरी बात यह, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो मेरे स्टूडेंट नहीं है, इधर उधर अन्य प्लेटफॉर्म पे पढ़ रहे होंगे, तो बच्चों कोई बात नहीं, कहीं भी आप पढ़ रहे होंगे तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ चीजें आपकी भी अगर छूटी हुई होगी तो आपको भी ये चीज बहुत फायदा देगी। देखो कहां से पढ़ना है कहां से नहीं पढ़ना है, it's up to you, but किस तरीके से पढ़ना है वो एक बड़े भाई की तरह मैं आपको बताना चाहता हूं। तो सबसे पहले आपने ये चीज देख ली, उसके बाद मेरे बहुत सारे बच्चों ने मुझे ये कहा सर हमें पर्सनल टच चाहिए, लाइव क्लासेस आपकी चाहिए कि हम जो भी हमारे डाउट्स है विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन, जो कि यूट्यूब पे डेली होता है, किस तरीके से हम आपको अप्रोच कर सके। तो उसके लिए मैं एक बहुत ही बेहतरीन बैच लेके आया था, मैं और sachin sir, जिस बैच का नाम था चाणक्य बैच। तो चाणक्य बैच में हमने मात्र बहुत नॉमिनल प्राइस में आपको पेड बैच लाके दिया। कहने को ये पेड बैच है बट बच्चों बहुत ही ज्यादा नॉमिनल इसकी मैंने प्राइस रखी थी। आप देखोगे तो कंप्लीट जो आपका सिलेबस है, complete physics chemistry math bio का, वो सिलेबस की कॉस्ट थी थ्री ट्रिपल नाइन रुपीज। जी हाँ, मात्र चार हजार रुपए में आपको कंप्लीट CBSE का कोर्स मैं दे रहा था। हर एक क्लास लाइव चल रही है, अभी भी चल रही है, वीकली टेस्ट होते हैं, सैंपल पेपर डिस्कशन होते हैं, डाउट क्लासेस होती है, और आने वाले कुछ टाइम में क्रैश कोर्स होगा, और क्रैश कोर्स भी इसमें कवर्ड होगा, don't worry. ठीक है, जो क्रैश कोर्स लॉन्च करेंगे वो इस बैच के बच्चों के लिए ऑलरेडी हम ऑफर कर देंगे, तो नो नीड टू पैनिक।
पहली बात तो ये कि सर ये चीज लाए, उसके बाद अगर इंडिविजुअल आपको सिर्फ कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ना है, जैसे सिर्फ केमिस्ट्री पढ़ना है, तो मैंने केमिस्ट्री का लाया वन ट्रिपल नाइन, ये देखो एक दो हजार रुपए में, दो हजार रुपए में कंप्लीट केमिस्ट्री का पैकेज लाया, जिसके अंदर सारी चीज दे रहा हूं। अभी ऑर्गेनिक लाइफ चल रही है, अल्कोहल फिनॉल्स एंड ईथर्स मैं पढ़ा रहा हूं। बहुत बच्चे अभी मेरे को ज्वाइन कर चुके हैं। अगर आप भी इंटरेस्टेड है, यूट्यूब के लेक्चर्स तो है ही आपके पास, उसके अलावा भी अगर आप मेरे से पर्सनली पढ़ना चाहते हो, कुछ एक्स्ट्रा आप मेरे से बात करना चाहते हो, क्योंकि इसमें काउंसलिंग सेशन भी मैं इंक्लूड करता हूं, तो आप इस Batch को रेफर कर सकते हो। तो देखो, जिन बच्चों के Backlogs क्रिएट हो गए थे, उन बच्चों के Backlogs इस चाणक्य Batch में ऑलरेडी कवर्ड हो गए थे, बट ये Batch भी कई बच्चों ने लेट लिया तो उनके भी Backlogs क्रिएट हुए होंगे, तो उन बच्चों के लिए भी मैंने ये वीडियो बनाया। तो चार स्टेप आपको फॉलो करना है जो कि आपके Backlogs में आपको डेफिनेटली बहुत ज्यादा बेनिफिट देंगे। तो स्टेप नंबर वन बच्चों, स्टेप नंबर है डोंट पैनिक। सबसे पहले तो अगर आज की तारीख में आपके एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट या पांच यूनिट जो है वो backlog में चल रही है, तो पहली बात ये करना है, पैनिक नहीं करना है, क्योंकि पैनिक बटन अगर ऑन कर दोगे ना तो इफेक्टिवनेस वाला जो बटन है वो अपने आप ऑफ हो जाएगा। तो डोंट पैनिक, रिलैक्स। अब जो हो गया वो तो हो गया सर, जो बीत गया जो बीत गया, अब क्या करना है उस पर ध्यान देना है। तो पहली बात तो पैनिक बटन क्लोज कर देना है कि नहीं पैनिक नहीं हो रहा, ठीक है, जो हो गया वो हो गया, ठीक है। आपके कुछ दोस्त होंगे जिनके पूरे चैप्टर्स कवर होंगे, कोई Backlogs होगी, कोई बात नहीं बच्चों, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होता, Backlogs कहीं ना कहीं किसी टॉपर्स के भी है, वो भी रहते हैं। तो backlog को डील कैसे करते हैं वो मुझे सीखना है। तो पहले पैनिक नहीं होना। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट लाइन बोल रहा हूं, past is gone, present is real. जो बीत चुका वो बीत चुका, आने वाला कल अपने हाथ में है। कैसे? क्योंकि आज मेरे हाथ में है। तो प्रेजेंट इज रियल। आज की तारीख में अगर आप मन मेहनत करना स्टार्ट कर देंगे तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छे मार्क्स से CBSE बोर्ड टॉप कर सकते हो, पास कर सकते हो, या जो भी आपके सपने हैं उसको आप साकार कर सकते हो। तो पहली बात तो ये याद रखना कि पैनिक नहीं होना। दूसरा, जो बीत गया जो बीत गया, अब आज से मुझे, आज जो डेट है उसको नोट कर लो, वहां से मुझे पढ़ाई करना स्टार्ट करना है। क्लियर? अब मैं बताता हूं प्रोसीजर क्या फॉलो करना है, जो कि है step number three, don't create new backlog for old ones. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। Don't create new backlog for old one. देखो होता क्या है बच्चों, फॉर एग्जाम्पल मान लेता हूं मैं हूं, मैंने आपको सोल्यूशन कवर पढ़ा दिया, इलेक्ट्रो पढ़ा दिया, और अगर अपना केमिकल काइनेटिक्स चल रहा है तो दो लेक्चर्स हो चुके हैं, लेक्चर वन लेक्चर टू आपके हो गए हैं, लेक्चर थ्री आपका चल रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने क्या किया, इलेक्ट्रो का लेक्चर आपने backlog आपने नहीं पढ़ा और अभी केमिकल काइनेटिक्स में लाइव क्लास में पढ़ा रहा हूं, तो आप जब बच्चे क्या गलती करते हो कि केमिकल काइनेटिक्स चल रहा है, नहीं नहीं सर का जो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का छूटा उसको मैं पढ़ लेता हूं, तो बच्चे क्या करते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कंप्लीट कर लेते हैं। अब इसके बाद अगर मैं डी एंड एफ ब्लॉक चालू करता हूं तो मैं लाइव तो डी एंड एफ ब्लॉक पढ़ा रहा हूं, बट आपका केमिकल काइनेटिक्स एक नया backlog क्रिएट हो गया।
ये गलती बिल्कुल भी मत करना। मैंने पहले भी कहा था, सेकंड स्टेप क्या था, प्रेजेंट इज रियल, जो बीत गया वो बीत गया। देखो इसको डील करने के दो तरीके, मैं अपने स्टूडेंट टाइम में ये डील करता था, ठीक है यार जो backlog हो गए, बट जो आज सर पढ़ा रहे हैं, जो आज मैडम पढ़ा रही है, उसको मुझे अच्छे से पढ़ना है। तो जो प्रेजेंट में टीचर आपको पढ़ा रहा है, किसी भी प्लेटफॉर्म से पढ़ रहे हो ना, तो वो जो प्रेजेंट में पढ़ा रहा है उसको अच्छे से पढ़ो, गौर से पढ़ो, उसके नोट्स बनाओ, उसके पीवाईक्यू सॉल्व करो, एनसीईआरटी सॉल्व करो, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर करो, बट जो बीत गया उसके लिए क्या करना है वो अगले स्टेप में देखेंगे। पहले जो पढ़ रहा है, पढ़ा रहे हैं सर, उसको डेली टाइम दो, क्योंकि वो नई Backlogs नहीं बननी चाहिए। क्लियर? अब पुरानी backlog को डील करने के लिए क्या कहना है, devote time daily for backlogs. अब यहां दो तरीके के बच्चे होते हैं, CBSE बोर्ड वाले बच्चों के लिए मैं बताऊं तो देखो क्या करना है आपको, डेली के 30 से 40 मिनट क्या करना है बच्चों, डेली 30 टू 40 मिनट्स आप क्या दो, अपनी पुरानी Backlogs को दो। जैसे आपकी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री सर मेरी धुल चुकी है, मैं भूल गया हूं, अब मेरे को आप पढ़ा रहे हो ऑर्गेनिक, तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के लिए क्या करूं, तो लेक्चर्स देखो आप two x, one x, one point five x, जैसे आप कंफर्टेबल हो उस स्पीड पे अपने लेक्चर डेली के 30 से 40 मिनट दो। अब ये 30 से 40 मिनट कहां निकालो, कैसे भी निकालो, कुछ भी आ, कोई भी सब्जेक्ट को कम ज्यादा मैच करो। मान लो आपका मैथ्स अच्छा चल रहा है, थोड़ा सा उसका टाइम 10 मिनट इधर निकाल दिया, 10 मिनट फिजिक्स से निकाल दिया, 10 मिनट इंग्लिश से निकाल दिया, 20 मिनट दोस्तों से बातों, बातें करना कम कर दो, ये तो करना पड़ेगा। तो Backlogs क्रिएट कर दी है जो तुमने, उसको डील करने के लिए क्या करो, डेली अपना टाइम डिवोट करो। दूसरा, अगर आप NEET और जेई के एस्पिरेंट हो और ये वीडियो देख रहे हो तो मैं आपको बताता हूं, कई बार क्या होता है, अपन जब कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो it's about solving that question. For example, अगर मैं सॉल्व कर रहा हूं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन, उसमें कुछ मोल CONCEPT का डाउट आ गया है, तो क्या करो, तुरंत मोल CONCEPT उठाओ और वहीं वो डाउट सॉल्व कर लो। तो इससे क्या हो रहा है, आने वाले चैप्टर्स में जो पुराना backlog आपका क्रिएटेड था वो इस तरीके से कवर हो जाएगा, क्योंकि कंपटीशन में बच्चों नया backlog क्रिएट करते जाओगे तो वो पाइल अप होता जाएगा। इससे अच्छा यह है जो छूट गया उसको एक जगह नोट करो दिमाग में, हाँ एक जगह लिख लो मोल CONCEPT छूट चुका है, या फॉर एग्जांपल स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वाला पार्ट छूट चुका है, लिमिटिंग रिएजेंट वाला छूट चुका है, अब सर जैसे ही आगे मेरे काम आएगा ये चीज तब मैं इसको कवर कर लूंगा। इस तरीके से कंपटीशन वाले डील कर सकते हैं। बट CBSE वालों के लिए मैं अलग से स्टार इसलिए लगाया है क्योंकि बच्चों अपन को थ्योरी पढ़नी होती है, अपन को सैंपल पेपर, अपन को पीवाईक्यू सॉल्व करने, आने वाले टाइम में आपके प्री बोर्ड्स और प्रैक्टिकल भी आने वाले हैं, तो 30 से 40 मिनट आप डेली अभी से दोगे तो डेफिनेटली देखना महीने डेढ़ महीने में सारे Backlogs क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो ये चार, ये चार स्टेप अगर आप फॉलो करोगे तो डेफिनेटली बच्चों आपको फायदा होगा। ठीक है, तो देखो मात्र 8 से 9 मिनट में मैंने बता दिया कि backlog कैसे क्रिएट करोगे। अगर इन चार स्टेप्स को फॉलो करोगे तो डेफिनेटली बच्चों फायदा होगा। आप लाइफ में प्रोसीड करना चाहते हो, सक्सीड करना चाहते हो, तो इन चीजों को फॉलो करो। Backlogs जो क्रिएट हो चुके हैं हो चुके हैं। एक लाइन मुझे जो बहुत अच्छी लगी थी आपसे शेयर करना चाहता हूं, वो यही है कि प्रेजेंट है अपने हाथ में, पास्ट इज गॉन, तो जो बीत गया वो बीत गया। ये अगर टेंडेंसी रखोगे तो कॉन्फिडेंस भी अपने हाथ में रहेगा, पैनिक भी नहीं होंगे अपन, और आज इफेक्टिवली पढ़ाई कर पाएंगे। ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लगा तो बच्चों लाइक कर देना, और चैनल पे नए हो और लगता है कि हाँ सर अच्छी बातें बताते हैं, सब्सक्राइब करना चाहते हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।
एक बात और है जो मैं अपने सभी स्टूडेंट को बताता हूं रिगार्डिंग आपका अपना चैनल जिसका नाम है CBSE क्लस्टर। जल्द ही, बहुत जल्दी दिवाली के अवसर पे आपको एक दिवाली गिफ्ट मैं इस चैनल पे दूंगा और उसके लिए अगर आप मेरे को जानते हो शुरू से तो आपको पता है कि सर कुछ ना कुछ इफेक्टिव चीज ही देंगे, तो दिवाली गिफ्ट के लिए रेडी रहिएगा। और अगर आप इस मेरे से कनेक्ट करना चाहते हो, मेरे को मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर सकते हो। बस इतना ही था जो मैं मेरे एंड पे आपको बताना चाहता था। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, बट पढ़ाई करना आपके हाथ में है। Thank you.